Good evening students, welcome back to your own channel जिसका नाम है KUNDU CLASSES। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे the thief story, जो कि एक चैप्टर है आपकी बुक फुटप्रिंट्स विदाउट फीट का, इसकी SUMMARY के बारे में, इसके इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स के बारे में। तो चलिए स्टूडेंट्स, बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी क्लास। स्टूडेंट्स, हमारी ये जो कहानी है the thief story, जैसा कि नाम से क्लियर है, ये कहानी है एक थीफ की, एक चोर की। और हमारी इस कहानी में जो चोर है वो कौन है? HARI Singh. तो आप ध्यान रखिएगा, ये हमारी कहानी का मेन कैरेक्टर है, नाम है HARI Singh, और ये हमारी कहानी में चोर है एक, ठीक है। और ये जो बच्चा है, he is a 15 year old boy, ठीक है, 15 साल का है। और अब आपको लगेगा कि 15 साल का है तो एक्सपीरियंस नहीं होगा, लेकिन he is an experienced and a successful thief. मतलब कोई छोटा मोटा चोर नहीं है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस चोर है और बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल भी है। मतलब जो भी चोरियां करता है बहुत इजीली वो कर लेता है और बहुत ज़्यादा शातिर है, क्लेवर है और इंटेलिजेंट है। और कैसे कह सकते हैं हम वो क्लेवर और इंटेलिजेंट है? Because he changes his name to fool the police. क्या है, अपना नाम को स्टूडेंट्स जो HARI Singh है वो बार बार चेंज करता रहता है ताकि पुलिस को और अपने फॉर्मर एम्प्लॉयर्स को वो क्या है, धोखा दे सके, है ना, ताकि वो पकड़ में ना आए। He plans everything before choosing his victims. अपने शिकारों को, विक्टिम्स होते हैं स्टूडेंट्स शिकार, शिकारों को चूज करने से पहले वो हर छोटी छोटी चीजों को क्या करता है, प्लान करता है। And then he wins people confidence to get job. और फिर क्या करता है, लोगों अपने शिकार चूज कर लेता है, उसके बाद उन लोगों का कॉन्फिडेंस जीतता है उनके घर पे जॉब पाने के लिए। और जैसे उसको जॉब मिलती है, and whenever he gets time he steals their money. और जो है HARI Singh उनके घर से पैसे चुरा लेता है। And we can say he was a cruel character in the story. हम कह सकते हैं HARI Singh एक क्रूअल कैरेक्टर भी था। Why? Because he steal 600 rupees. ध्यान रहे स्टूडेंट्स, ये अमाउंट याद रखना, 600 रुपए उसने चुराए थे ANIL के घर से, तो इसलिए वो क्रूअल भी है। अब क्रूअल कहोगे सर क्यों, चोर है तो क्रूअल है? नहीं, because Anil was a very soft hearted guy. बहुत अच्छा इंसान है जो कहानी में दिखाया हुआ है, ANIL बहुत अच्छा इंसान है। इतने अच्छे इंसान के घर से भी वो जो है पैसे चुराने में नहीं शर्माता। That's why we can say Hari Singh was a cruel thief. ठीक है, एट स्टूडेंट्स हम in the end of the story देखेंगे HARI Singh ट्रांसफॉर्म्स, ट्रांसफॉर्म्स मतलब होता है स्टूडेंट चेंज हो जाना। In the end of the story as his conscience, conscience होता है स्टूडेंट्स इनर वॉइस, मतलब जमीर। कहानी के अंत में जो हमारा चोर है HARI Singh स्टूडेंट्स, उसका जो जमीर है वो उसको प्रिक करता है, चुभता है, मतलब उसकी अंतरात्मा की जो आवाज है वो HARI Singh को कचोटती है, वो उसको एक तरीके से धिक्कारती है कि भाई तूने इतने अच्छे आदमी के घर भी चोरी कर ली, तू कैसा इंसान है इस तरीके से। तो मतलब HARI SINGH को अपने किए हुए पे पछतावा होता है और डेट्स वाई वो वापस आ जाता है। Anil's unspoken words and kind gestures leave very positive imprint on Hari Singh. अब देखिए वो वापस क्यों आया, क्योंकि स्टूडेंट्स जो ANIL है उसके अनस्पोकन वर्ड्स, मतलब ऐसे शब्द है ना, जो सिंपथी जो उसने दिखाई थी, काइंड जेस्चर, ठीक है, जनरली लोग अजनबियों के साथ या HARI SINGH जैसे लोगों के साथ अच्छे से पेश नहीं आते हैं, लेकिन ANIL इस टाइप का इंसान नहीं था। उसकी अच्छाइयों का एक बहुत ही पॉजिटिव इम्प्रिंट पड़ा है, बहुत ही पॉजिटिव छाप पड़ी HARI SINGH के ऊपर, और इसी अच्छी चीज़ों ने जो है एक तरीके से बदल दिया at the end of the story में HARI SINGH को, ठीक है। He decides to come back to Anil, और उसकी अच्छाइयों को देखते हुए HARI SINGH जो है बे-, बेशक वहां से एक टाइम पे पैसे चुरा के भाग जाता है रेलवे स्टेशन की तरफ, लेकिन बाद में वो डिसाइड करता है कि वो वापस ANIL के पास आ जाएगा, ठीक है, वो आ जाता है। Now he wants to be an educated person in the future. अब जो हमारा HARI SINGH है उसकी इच्छा है कि वो भविष्य में मतलब वो एक पढ़ा लिखा इंसान बने। He wants to mend his ways. Mend मतलब होता है स्टूडेंट चेंज करना। अब वो अपने रास्ते बदलना चाहता है, मतलब वो सुधरना चाहता है, वो चोरी छोड़ना चाहता है। He wants to be a respected man and earn his livelihood, uh, honestly without stealing. और वो जो है HARI SINGH क्या चाहता है, एक रिस्पेक्टेड इंसान बने लाइफ में, सोसाइटी में उसकी इज्जत हो, हैं, और अपना जो जीवन यापन करना चाहता है बिना किसी चोरी चकारी के, मतलब अब अच्छे तरीके से वो पैसा कमाना चाहता है। तो स्टूडेंट्स ये था हमारी कहानी का मेन कैरेक्टर HARI SINGH, जो कि एक चोर था 15 साल का, बहुत ही एक्सपीरियंस चोर था। अपना नाम बार बार चेंज करता है ताकि अपने, अ, फॉर्मर एम्प्लॉयर्स को, पुलिस वगैरह को वो क्या है बेवकूफ़ बना सके। अपने विक्टिम्स को जो है वो बहुत ही केयरफुली चूज करता है, हर चीज़ को, अ, माइन्यूटली प्लान करता है, लोगों का कॉन्फिडेंस जीतता है और फिर जॉब पाता है वहाँ पे। और कॉन्फिडेंस जीतने के बाद जैसे उसको मौका मिलता है वो पैसे चुरा लेता है। और हमारी इस कहानी में HARI SINGH किसके पैसे चुराता है, ANIL के पैसे चुराता है। लेकिन इस बार जो ANIL के घर से पैसे चुराने के बाद वो भाग तो जाता है रेलवे स्टेशन पे, बट वो वहाँ से कंप्लीटली भागने के बजाय वो वापस ANIL के घर पे आ जाता है, क्योंकि ANIL के जो अनस्पोकन वर्ड्स थे, ANIL के जो काइंड जेस्चर्स थे, उस वजह से HARI SINGH के दिल पे बहुत ही एक अच्छी वाली पॉजिटिव वाली छाप छूटी। और अब HARI SINGH जो है वो बदलना चाहता है, वो एजुकेटेड बनना चाहता है, अपने रास्ते चोरी चकारी छोड़ना चाहता है, रिस्पेक्टेड आदमी बनना चाहता है। तो ऐसा कुछ HARI SINGH के बारे में हमें कहानी में बताया गया है। अब हम कहानी का जो हमारा दूसरा मेन कैरेक्टर है ANIL, ANIL के बारे में पढ़ते हैं। ANIL स्टूडेंट्स एक बहुत ही काइंड, सिंपल और इजी गोइंग यंग मैन है, ठीक है, जवान आदमी है, आई थिंक 25 साल का है कहानी के अंदर, ठीक है, बहुत ही काइंड है, सिंपल है, टॉल है, लीन है, पतला सा है। और ANIL का इंटरेस्ट है रेसलिंग जैसे गेम्स के अंदर। और students he was a वेरी ट्रस्टिंग पर्सन, मतलब जो ANIL है वो बहुत ईजीली लोगों पर भरोसा कर लेता है। और इस कहानी में ANIL किस पे भरोसा करता है? HARI SINGH के ऊपर। He is a writer. हमारा ANIL क्या है, एक राइटर है, वो मैगजीन्स वगैरह के लिए लिखता है और अपना जो पैसा है फिट्स एंड स्टार्ट्स में कमाता है। मतलब उसकी रेगुलर इनकम नहीं होती है, किसी महीने ज़्यादा कमा लेता है, किसी महीने कम कमा लेता है, मतलब कोई एक रेगुलरिटी नहीं है उसकी इनकम कमाने में, ठीक है। और हमारी इस कहानी में मैंने बताया वो HARI पे ट्रस्ट करता है पूर्ण, पूर्ण रूप से और अपने उसके घर, अपने घर पे उसको काम पे रख लेता है। ANIL उसको क्या है, खाना बनाना सिखाता है, पढ़ना सिखाता है, लिखना सिखाता है और नंबर्स वगैरह को ऐड करना भी सिखाता है। And one day he earn some money and he puts that money under his mattress, है ना। एक दिन ANIL क्या है, पैसा कमा के लाता है और उस पैसे को क्या है, अपनी मैट्रेस के नीचे रख देता है, अपनी चटाई के नीचे रख देता है। नाउ जब जैसे ही हमारे HARI SINGH को मैंने बताया मौका मिलता है, वो छः सौ रुपये चुरा के भाग जाता है और एट the end वो रिटर्न करता है, तो वो HARI SINGH को क्या है, फॉरगिव कर देता है, माफ़ कर देता है। क्यों? क्योंकि वो HARI SINGH को एक चांस देना चाहता था इंप्रूव करने का। Gives him fifty rupees and tells him that he will pay him regularly. और एट the end जब वो वापस आ जाता है HARI SINGH और ANIL सिंह को रियलाइज होता है कि वो सुधर गया है, तो वो उसको पचास रुपये देता है और उसको कहता है कि अब वो उसको रेगुलरली पे करेगा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब कहानी के जिस्ट के बारे में हम बात करते हैं। ये जो कहानी है RUSKIN BOND की, वो एक थीफ की कहानी से कहीं बढ़ के है। ये स्टोरी डील करती है ह्यूमन वैल्यूज, रिलेशनशिप को, है ना। And this chapter, this story explores the themes of aspirations, trust, guilt, conscience and kindness. It is easier for a thief to rob a greedy man. इस कहानी में दिखाया गया है कि जो है इंसान की बहुत सारी एस्पिरेशंस होती हैं, इच्छाएं होती हैं, वो ट्रस्ट करता है, ठीक है, किस तरीके से HARI SINGH को गिल्ट फील होता है, कैसे उसकी जो कॉन्साइंस अंतरात्मा की आवाज़ है वो उसको कचौटती है, वो उसको सुधरने के लिए बोलती है, और किस तरीके से मतलब इस कहानी के अंदर ANIL की काइंडनेस भी शो की गई है। तो मतलब ह्यूमन वैल्यूज़ और रिलेशनशिप्स की ये कहानी है, ठीक है। कहानी में शो किया गया है कि एक चोर के लिए एक ग्रीडी आदमी को क्या है, आ, आ, उसके घर रॉब करना, उसको रॉब करना काफ़ी ईजी होता है, लेकिन एक चोर के लिए काफ़ी डिफिकल्ट होता है एक केयरलेस आदमी को और ऑनेस्ट आदमी के घर पे चोरी करना। हमारी कहानी में HARI SINGH ANIL के घर से पैसे ज़रूर चुरा लेता है, लेकिन वो भागने में you know सफल नहीं हो पाता है, ठीक है। हमने देखा HARI SINGH के कोई फ्रेंड्स नहीं हैं। वाई? बिकॉज उसको लगता है कि जो फ्रेंड्स हैं वो क्या है, हेल्प की बजाय प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट करेंगे, इसलिए HARI SINGH कहानी के अंदर कोई दोस्त वगैरह भी नहीं बनाता है। और उस कहानी में वो इकलौता एक पर्सन, मतलब जिसको वो जानता है, वो कौन होता है? ANIL, जिसके घर पे उसने चोरी की थी।
Moreover Anil was ready to educate Hari Singh. और कहानी में हमने बताया है जो ANIL है वो तैयार है HARI Singh को पढ़ाने के लिए। और एट द एंड हम जानते हैं HARI Singh का जो कॉन्साइंस है, जो उसका ज़मीर है, वो उसको प्रिक करता है, वो वापस ANIL के पास आ जाता है और वापस आके सो जाता है। He slip the money under the mattress. और हमने देखा कहानी के एंड में वो जहाँ से उसने पैसे उठाए होते हैं मैट्रेस के नीचे से, वहीं पर वो पैसे वापस रख देता है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स ये हमारी कहानी का मोटा मोटा जिस्ट है। आई होप आपको ये कहानी समझ में आ गई होगी। छोटी सी समरी थी, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट करेक्टर्स के बारे में था स्टूडेंट्स। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ स्टूडेंट्स चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, जितना हो सकता है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके मुझसे पूछ भी सकते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे जल्दी मिलूंगा, जब तक के लिए बाय बाय।